CJI DY Chandrachud के किस कड़े आदेश की चर्चा? केंद्र सरकार के किस बैन को किया रद्द? CJI Chandrachud को ऐसा क्यों कहना पड़ा कि नागरिकों के अधिकार नहीं कुचल सकती सरकार? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया DY Chandrachud ने केंद्र सरकार के एक फैसले को यह कहते हुए रद्द कर दिया कि वो नागरिकों के अधिकार नहीं कुचल सकती। दरअसल ये मामला जुड़ा है एक मलयालम न्यूज चैनल Media One पर लगाए गए प्रतिबंध को लेकर, जिस पर से Supreme Court ने बैन को यह कहते हुए हटा दिया कि केंद्र सरकार राष्ट्रीय सुरक्षा का हवाला देकर देश के नागरिकों के अधिकारों को नहीं कुचल सकती। Supreme Court ने इस मामले में सुनवाई मलयालम न्यूज चैनल की विशेष याचिका पर की थी। CJI DY Chandrachud और जस्टिस हेमा कोहली की बेंच ने केंद्र सरकार के इस तर्क को खारिज कर दिया, जिसमें केंद्रीय गृह मंत्रालय की ओर से चैनल को बंद करने के पीछे तर्क दिया गया था कि मामला राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़ा हुआ है। साथ ही कोर्ट ने यह भी कहा कि इस तरह से राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े मामलों के दावे हवा में नहीं किए जा सकते। इसके समर्थन में कोई ठोस आधार और सबूत आदि भी होना चाहिए। इस मामले में कोर्ट ने कड़े शब्दों में कहा कि सरकार राष्ट्रीय सुरक्षा की दलील का इस्तेमाल नागरिकों को उनके अधिकारों से वंचित करने के लिए कर रही है, लिहाजा उसका ये रुख कानून के शासन के नजरिए से गलत है। चीफ जस्टिस DY Chandrachud की बेंच ने कहा कि प्रेस के सोचने की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता है। किसी मीडिया संगठन के आलोचनात्मक विचारों को प्रतिष्ठान विरोधी नहीं कहा जा सकता। जब ऐसी रिपोर्ट लोगों और संस्थानों के अधिकारों को प्रभावित करती है तो केंद्र जांच रिपोर्ट के खिलाफ पूर्ण छूट का दावा नहीं कर सकता। लोगों को उनके अधिकारों से वंचित करने के लिए राष्ट्रीय सुरक्षा को उठाया नहीं जा सकता। चलिए अब हम आपको तफसील से बताते हैं कि यह मामला आखिर क्या है, क्यों एक न्यूज चैनल पर केंद्रीय गृह मंत्रालय ने बैन लगाया और इसके पीछे क्या तर्क दिया और ये मामला और ये पूरा मामला Supreme Court तक कैसे पहुंच गया। दरअसल Malayali news channel Media One TV को केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सिक्योरिटी क्लियरेंस देने से इनकार कर दिया था। इसके बाद सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने इस चैनल का ब्रॉडकास्ट लाइसेंस रिव्यू करने से मना कर दिया था। 9 फरवरी को इस कंपनी ने केरल हाईकोर्ट से इस फैसले के खिलाफ सिंगल बेंच में याचिका दायर की थी, जिसे केरल हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया। उसके बाद इस चैनल ने Supreme Court का रुख किया। Supreme Court ने केंद्र सरकार को नोटिस जारी कर इस पर उनका जवाब मांगा था, जिस पर केंद्र सरकार की तरफ से पेश हुए वकील ने कोर्ट को सीलबंद लिफाफे में अपना पक्ष दिया। इस बात पर नाराजगी व्यक्त करते हुए अदालत ने कहा कि सीलबंद लिफाफे में अपना जवाब देना न्याय मांग रहे याचिकाकर्ता को अंधेरे में लड़ने के लिए छोड़ देने जैसा है और ये प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत के खिलाफ भी है। Supreme Court ने केंद्र सरकार के बैन को रद्द करते हुए कहा कि मजबूत लोकतंत्र के लिए एक स्वतंत्र और निडर प्रेस का होना बहुत जरूरी है।
Supreme Court ने कहा कि ये मीडिया का दायित्व है कि वो सरकार से सवाल पूछे और नागरिकों को हार्ड फैक्ट से रूबरू करवाए। Supreme Court ने कहा कि सरकार को इस बात की परमिशन नहीं दी जा सकती कि प्रेस को सरकार का समर्थन करना चाहिए। सरकार की आलोचना करना किसी मीडिया माध्यम का लाइसेंस कैंसिल करने का कारण नहीं हो सकता। Supreme Court ने आगे कहा कि केवल राष्ट्रीय सुरक्षा की बात कहकर सभी सामग्री को गुप्त नहीं बनाया जा सकता है। अदालतें एक दस्तावेज से संवेदनशील हिस्सों को हटा सकती हैं और प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत का पालन करने के लिए न्यायिक कार्यवाही के दौरान इसे दूसरे पक्ष को बता सकती हैं। ऐसे में अगर मीडिया सरकार की नीतियों की आलोचना करे तो उसे राष्ट्र विरोधी नहीं कहा जा सकता। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।